इंदौर से इस वक्त की पड़ी खबर आ रही है इंदौर के कनाडिया अलाके में बुधवार देरात करणी सेना के पदाधिकारी मोहित सिंग पटेल की रिवॉल्वर की गोली लगने से मौत हो गई मोहित को सीने में दो गोलिया लगी है ये गोलिया लाइसेंसर रिवॉल्वर से मारी गई है पुलिस के मुताबिक प्रॉपटी विवात की आशंका है फेस्बुक प्रॉफाइल पर मोहित का कारिकारी जुलाध्यक्ष होना सामने आया है वृत्र की कार पर भी करणी सेना अध् गटना के बाद वहां पहुंचे दो दोस्त ही उसे बॉंबे हॉस्पिटल लेकर पहुंचे डॉक्टर उने मृत घोशित कर दिया पुलिस ने इस मामले में इन दोनों दोस्तों सहे चार को हिरासत में लिया है चारों से पूछताज की जा रही है पुलिस ने कहा कि जल्द ही हत्यारों का खुलासा किया जाएगा